नमस्कार आप देखरें नीजवल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजो उनलाई शुरुवात करेंगे बॉलिटिन की जो आएक तरफ निर्मला सीतरमन के बजट पेश करने के बाद से ही इनेता प्रतिपक्ष की प्रतिक्रियाएं आनी तेज हो गई है तो वहीं विपक्ष इस बजट से नाखुष थाivas हिए उत्राखन की जनता से जब इस बजट को लेकर निजवल इंडिया की टीम में राए जानी चाही तो जदे तर लोग इससे नाखुष देखें देखें इस बजट को लेकर लोगों की क्या प्रतिक्रिया रही नमश्कार आप देख रहे हैं न्यूज वर्ल इंडर में आपके साथ नीशी भाड़िया आज मौझूद उत्रखन की राजदानी के मशूर बजार पल्टन बजार पर जहां लगत्तार 14 परवरी को मतदान की प्रक्षिरिया को लिकर अवेर्नेस प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं जियां नुकर नाटक के माध्यम से हो या फिर किसी भी माध्यम से हैं यहां पर लगात्तार जो है लोगों को जागरुप किया जा रहा है और आज हम यहां लोगों से बातचीत करने भी पहुंचे हैं और इस खासकर जो बजट कल एक वित्त मंतरी जो निर्मला सीतारामन द्वारा एक बजट की पेशी हुई है उसको लेकर भी जो मतदान की प्रक्रियाद होने वाली थी उसमें काफी हद तक जो लोगों ने एक प्लान मनाया हुआ था उसमें काफी जादा चींज आ चुका है जो बीजेपी के सपोर्टर चुका है इस बजट के पेशी के बाद तो अब हम और लोगों से जानने की कोशिश करेंगे राजदानी में किस तरीके का महौल बना हुआ है तो हम आप मेरे पीछे भी देख सकते कि नुकर नाटक के मादम से जो लगातार मतदान की प्रक्रिया को लेकर लोगों को करें एक Stream duas finance उत्ता को लेकर कुशार रहे तो से मैं आपसे जानना हुखेंगी की आपका क्या है रिए कौन सी पाईटी सत्का में आ सकती है और राप महां थेमम कोई पाटी पाटी आ जाया है बहुत हो देने आप किसकी बॉले है पर आप क्या कहेंगे कि बजट कैसा पटेशाने लगा चीज जो आपको सबसे ज्यादा खाई होगी पेशी में जो बजट की वह वो चीज होनी चाहिए तो नहीं मैंडम लेकिन मैं एक साइब हूं हम तो रिटरन भरते पैसा देना पर ता को यह कम नहीं चाहिए था लेकिन इ और लोगों से जानने के बज़शिश करते हैं कि किस तरीके का महौल बना हुआ है और भी कई सारे यहां पर आप देख सकते हैं भीड़ी खटा हो चुकी है तो मैं आपसे जानना चाहूंगी का मिधवी खटार आपको क्या लगता है कि कौन सी लेकिक दकतरा आप बाइसी सुन कि और तो होगा कुछ कुछ की बज़ेट में आपको क्या लगता है फिर भी जो कहा सुनी हुई है बज़े embassy कर आप आपको क्या लगता है उस बजट से काफी हत तक लोगों का जो ने था मतदान का वह बदला या नहीं नहीं को निवादल है यह आपको क्या लगता है कौन सी पाइटी आएगी सथा यहां आए वीजेपी चेहे लेकिन पता नहीं आगा कि मैं प्रॉपली रास्तान से विलों करत है किसानों के लिए और गरीब आमजनता के लिए तो देखते वह मैं वैसे बीजेपी का सब्पोर्टर ओर विजेपी आने चीए अच्छा बीजेपी की सबोर्टर ने पर में मिल चुके हैं से आप से भी जाना चाहेंगे आपको क्या लगता है को बजट को लेकर आपकी क्य क्यों हो बहुत खराब इसलिए है कि जो पहले से नहीं है जैसे आर्मी वालों का वन रेक वन पेंशिन का है तो उसमें जो है कि 2004 अभी तक मिला नहीं हम लोगों को तो वह बजट तो बिल्कुल खराब है और दूसरे में यह है कि कि भुटनी नहीं मिला मेंंगाय बहुत जादा चल रही है मेंगाय तो आपको मेंगाय के बारे में कुछ नहीं बता है और आपको क्या लगा कि कुछ बजट में अच्छा था या फिर सब उरा था शेया तो कि अब किस पार्टी को सब्यूद कर रहा है उसको लेकर आपकी नराजगी घासा नजर आ रही है बट आप कह रहे हैं बीजेपी को वोड़ पहले अच्छा किया है पहले बेतन बढ़ाई है लोगों को अब जो बिर्द पैंसिन दी है वह अच्छी दी है उसकी सर्विश्ण ठीक है कि अभी भी कुछ औरों को बढ़ा रहे हैं तो कुछ-कुछ चीजे अच्छी है पर यह है क अब और लोगों से भी जानने की गोश्शश करते हैं कि क्या है बजट में सर बजट की पेशी के बाद आपका क्या रिएक्शन रहा है बजट तो बहुत बढ़िया है देस हित्क में जो अच्छी बात है और पिसले 5-6 साल से मैं देख रहा हूँ कि देश तरक्की कर रहा है, हम किसी भी शेतर में देखें, सब जगे प्रोग्रस है, कोई ऐसी जगे निया जाए प्रोग्रस ना हो, चाहे वो महिलाओं के लिए हो, या देश के लिए हो, किसी भी सेक्टर के लिए, सभी सेक्टर में प्र थीजिव विजेपि ने गिया है जोनों ने दस साल में किया है यह नहींuk फटा फट काम मतलब जो टाइम लगता है ना कि एक साल रेष्टेसियन में टाइम लग रहा है या ये डेट साल लग रहा है वो दो एक-दो महिने के अंदर फटा फटो तो उससे प्रोगर्स तो जल्दी होगी फिर क्योंकि अभी टाइम कंशियूम होता है जाता इन जो कानू अपनाही है पर देखो मैं उस भी राजनितिक सी पाल्टी है, जैं अपना अपनायम कहीं भी इनसाओ वायदा उड्र है, फैकर प्लिक ही यहां आही है वादमु पिकीदक सुन्मा और कि लोगडाउन से लोगों का कितना नुकसान हुआ है अब भी देखे हो गए आप 14 आर्यू को इलेक्शन खतम हो जाए उसके बाद लोगडाउन कर दिंगे जनता फिर भूग से मरेगी मैं मैं बजट के बारे में यही कहूंगा कि बजट काफी नपा तुला रहा और इसमें ल करनरा जो एकंटेक्स के स्ल B में था तो भी देखने की जुरत है क्या जो ऑपि कि पांच लागा जो मदला शी मतला है तो मुझे लगता आप किस पार्टी को इस बार जितानी की कोशिश कर रहे हैं कौन सी पार्टी चाहते हैं आप सत्ता में देखा जाए तो मोधी फेक्टर काम कर रहा है और इस गौवर्मेंट ने काफी कुछ डेवलप्मेंट के तौर पर देखें तो बहुत अच्छा एकोनोमी के लिए किया है साथ ही साथ मुझे लगता है कि जैसे अभी हम देख रहे हैं कि बीजेपी गौवर्मेंट का जो एक आगे का जो विजिन है वह एक मौडन इंडिया की तरफ लेके जा रहे हैं डिजिटल इ कि भागड़ चल रही है उसमें काफी जादा वह चल रहा है कि बरसाथी मेंडर को और काफी काफी बयान बाजी चल रही है पर आपके सबसे कौन सी पार्टी एस बेस्ट भी जेपी क्यों कि हर काम भी जेपी ने वह कर दिखाया है क्योंकि जैसे उत्राखंड में है और बज़ेट पर आप क्या कहेंगी कि बज़ेट की पेशी जब हुई तो आपको एक बाद ऐसी कौन सी थी जो सबसे अच्छी लगी और कौन सी सबसे बुरी लगी बजट की बात रही तो सबसे अच्छी बात तो यह है कि देश आगे बढ़ रहा है क्योंकि अगर इसी तरह से चलते जाएंगे तो देश आगे तो बढ़ेगा ही और बात रही बिजेपी की जैसी चल रही है सरकार बिजेपी की एक बार फिरानी चीए क्योंकि काम वो हो रहे ह जो आज तक कभी किसी ने सोचा नहीं था, आप ये लगा लो, नोट बंदी हुई है, मतलब किसी ने एक बार सोचा था कि नोट बंदी होगी, कि हम करवाएंगे, पर किसी ने किया नहीं, लेकिन BJP सरकार ने, मोदी जी ने ये कर दिखाया, तो अच्छा था कि नहीं अच्छा कितना कालाधन वह भाहर निकला, अगर नोट बंदी नहीं करते हो, कालाधन कुछ नहीं भाहर निकलने वाला था, आपको लग रहा है, मोदी जी का ये बैस्ट डिसिजन था, आप इस बार BJP को जिताने वाले हैं, जी, तो जैसा कि हमने इन से बातचीत करी और आखिर में ज सेनकों के लिए जो कही गई थी बात, उस चीज़ बे भी अभी सेनकों की खासी नराजगी हमें देखने को मिली, इसके साथ ही वीडियो जर्नलिस साचिन के साथ मैं नीशी भाट जयार, नमश्याद वही प्रदेश में 2022 विधान सभा चुनाव को लेकर चल रहे अफरत अफ सब्सक्राइब निश्वी भात्यान, इस दोरान क्या है लोगों की राए सुनेगे, आज हम मौझूद है राजपूर विधान सभा की क्या-क्या परिशानिया और क्या-क्या इनका समधान अभी तक नहीं हो पाया, इस चीज़ को लेकर आज हम यहां पहुंचे हैं, एक बार मैं आपको बता दूँ कि यहां से बीजेपी प्रतियाशी खजानदास जी हैं और इसके लावर को कॉंग्रे से खड़े हो रहे हैं वो है राज कुमार जी तो अब हम आज साथ जो लोग मुरूद है उनसे जान लेते हैं पहले मैं आप से जानना चाहूंगी मैं की आपको क् किस विधान सबा में क्या-क्या विकास का रहे हुए हैं और क्या नहीं हुए विकास का रहे हैं तो आप अपने विधायक को जो अभी से पहले खजानदास जी थे उनको कितने नंबर देंगी दसमें से कि अब इस पूरे देंगे अच्छा कौन सा चेहरा बसंद अब अभी आप खजानदास जी को ही वोट देंगी या फिर राचकुमार जाजानदास को तो मैं यह सवाल आपसे भी करना चाहूंगी कि आपको क्या लगता है कि इस विधान सबा में क्या-क्या काम हुए हैं क्या सब्सक्राइक जी खजानदास जी द्वारा कराई गई है कुछ समय कम भी मिला क्योंकि करोना काल था उस करोना काल में भी लगातार वो जनसेवा में आगे भट रहे थे और बाकी राचपुर विधानसवा में कारे करे होते जा रहे हैं और निश्चिती आगे भी खजानदा जी एक बार पुना आ रहे हैं तो हमें लगता है कि जो थोड़े बहुत कारे रह गए होंगे वह भी पूरे करेंगे तो आपको लगता है कि यहां से रचपुर विधानसवा से अब बीजेपी अपना पर्चम लह रहाएगी बिल्कुल लह रहाएगी देखे देश के हमारे यह श्वी प्रधान मंत्री नरेंदर मोजी जी की जो विचार दारा है और विचार दारा को वो साथ लेकर जो चल रहे हैं कि सबका साथ सबका विकास और सबका प्रियास वो निष्टित रूप से सार्थक हो रहा है हमारे धामी जी जो है यूवा मुक्य मंत्री है यूवा स कि स्वास्ते जल और सड़कों का जो मुद्दा रहता है वह काफी अद तक मेरे साब से पूरा है थोड़ा बहुत स्वास्त इस बार राजपूर विदानसभा से एक मुद्दा बन सकता है स्वास्ते या फिर जल की समस्य नहीं समस्या थी उनको धीरी-दीर हमारे विदायक ने जो है कम किया है अभी एक होस्पिटल है जो शेहर का उसमें बैड की समस्या ही थी तो 135 बैट का माँ पर विस्तार हुआ है तो इस स्वास्ते की सेवा भी लगतार अच्छी होती जारी है तो आप कितने नमर देंगे अपने विदायक को मैं जो चेहरा आने वाला है उनको मैं मैं बिल्कुल दस्ट में से दस दूँगा और मैं लोगों से भी यही कहूंगा कि जादा से ज्यादा वोट देकर तुबारिक खजानदाज जी को विजए बनाए आप से जाना चाहूंगे कि इस विधान सुभा को लेकर क्या है आपका नजरिया दो चेहरे सामने आ चुके खजानदाज जी और कॉंग्रिस से राजकुमार तो आपके हिसाब से कौन सा चेहरा सबसे उपर उठने वाला किसका पर्चम लह रहाएगा राजकुमार जी का क्यों कि राजकुमार जी जैसे मलीन बस्तियों में जो भी नजी किनारे जो लोग रह रहे हैं वहां पर चाहें बाड आये तो वह एक घंटे में अंदर अंदर वहां पहुच जाते हैं और जी वर्तमान के जो विधायक थे हैं खजानदाज जी वहां बस्तियों में जहाते भी नहीं है राजकुमार जी वहां भरे पानी में खड़े होके बीच में लोगों की हेल्प करते हैं तो लेकिन क जहीं अगर बात की जाये खजानदाज जी कि उन्होंने अपने कारेकाल में क्या काम किया वो हमें देखने को मिला उसके बाद जो राजकुमार जी कारेकाल किसी ने नहीं देखा और उसके बाद अब सारी जंता कह रही है कि उनका काम अच्छा है इसलिए अपकी बार बीज लाईन बचाने काम राजकुमार जी ने कारा पानी की लाइन राजकुमार जी ने करा जितना वह नो ने विकास करा है और पुर्मुक्यमंत्री हरीश रावत जी तो आँचा की यह जानना सब्सक्राब से आपकी विधान सभासे कौन सा अब की बार चुनावी मुद्दा होने वाला है जिस मुद्दे के बत और अब इलेक्षिन लड़ा जाएंगे को कॉंग्रेश सरकार हमारी सरकार बनती है तो हम 500 रुबेगा गैस देंगे से लेंडर और सिक्सा वह करेंगे बैतर वह से हमारी आपस की समस्या है इससे देश से मतलम नहीं है देश जो है देश देश प्रधान होता है और मोदी जी पुरे दुनिया के अंदर हिंदुस्तान में पुरे वर्ड के अंदर नंबर एक के नेता बन गए हैं अज अमरीका रूज जापान बिटेन सब के सबसे जाले बढ़े प जैसा ही कोई मुख्यमंत्री यहां पर आए जो इतना बढ़िया काम कर सके तो जैसे कि इन्होंने बताया कि योगी जी जैसा मुख्यमंत्री चाहिए उत्राखंड की जनता को यानि धामी जी को उन योगी जी जैसा बनना पड़ेगा तो और लोगों से भी जानने की करते हैं कि इस वक्त क्या में मुद्धा बना हुआ है इस विदानसवा का जैसे कि आपने देखा कि आज हम राजपूर विदानसवा में मौझूद थे जहामने तमाम लोगों से बात्चीत की तमाम लोकेशन को चेक किया और पूरी विदानसवा का reality चेक करने के बाद जो ए हां पिपना विभी यूपी चनाव को लेकर BJP के दिंगजों कमर कसली है और पार्ची प्रत्याश्यों की जीत के लिए दमखं भी लगा रही है इसी कड़ी में ग्रुमंत्री अमिशा आज लोनी के दौरे पर रहने वारी है जहां वो करीब साड़े तीन बजे राम लिला मैदान में पहुंचेंगे और लोनी से वीजोपी उमीदवार नं वोट के बदले 50,000 इंटे दिलाने को लेकर कुरान के कसम भी किलाई बता दें कि बिजनौर सदर सीट से सूची चौधरी वीजोपी विधायक और प्रत्याश्यी हैं वही बात अगर लखनों की करें तो लखनों में चेकिंग के दौरान पुलिस ने 15 लाख रुपे बरामत की हैं बता दें कि चेकिंग के दौरान ड्योडी चौकी के पास कार से मूठी रुकम बरामत की गई कार के साथ बाजर खाला का रहने वाला यूवक भी पकड़ा गया यूवक महानगर के एक व्यपारी के घर रुपे लेकर जा रहा था तलकनगर के रहने वाले महीश ने यूवक अर्पित से व्यपारी के घर ये रुकम हिचवाई थी वही पुलिस ने रुपियों का बौरा ना मिलने पर रकम को सीज़ कर जाच की कारवाई शुरू करती है मुटभेड में गोली लगने से एक बदमाश खाल हो गया जिसको जलासपताल में भर्ती कराए गया है मदमाशों के पास एक तमन चौह एक बाइक परामत की गई मदादे की बदमाशों ने परिक्रमा मार्ग पर मंत्री लक्षमी नराण के प्रस्तावं ग्राम पथान की गोली मार्ग कर हत्या करती थी रक्षामंत्री राजनास सिंग आज अम्रोहा के दौरे पर रहने वाले हैं जहां पर वो नोगमा के एक इंटर कॉलेज मैदान में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे अफसे कुछी देर बाद यानि कि दोपहर बारा बजे वो यहां पहुंचेंगे जहां पर बीजेपी प्रत्याशी देविंद्र नाकपाल के रेजनता से वोट की अपील करेंगे साथ ही जाट और चौहान वोटर को साधने की कोशिश भी करेंगे बता दें कि संगीता चौहान का टिकेट कटने से यहां पर दोनों जाकियों के वोटर्स नाराज चल रही है और इसी के साथ फिलाल कबरों में इत्माही बाकी खबरों के लिए आप बने रहें न्यूस वाल इंडिया के साथ